अंतरिक्ष से धर्दी की एक विशेष्टा को देख, साफ हो जाता है कि ये ग्रह सौरे मंडल के सबी ग्रहों से अलग है हमारी धर्दी का सत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी से ढखा हुआ है जहां समंदर जमीन से मिलता है, वहाँ पानी हर समयक नियमित रूप से चड़ता और उतरता है, जिसे टाइट्स कहते है लेकिन ध्यान से देखने पर पता चलता है कि ये जवार भाटा कभी कबार कुछ ज्यादा ही तीवर हो जाती है धरती पर सबी टाइट्स चाहे वो कितनी भी उग रहों, अंतरिक्ष की एक शक्ती की वज़े से बनती है धरती पर ज्यादा तर टाइट्स चान की ग्रैविटी की वज़े से बनती है, और कुछ हद तक सूरज की ग्रैविटी से भी चांद धर्ती के बीच वाले हिस्से के मुकाबले उस हिस्से को अपनी और ज्यादा खींचता है जो उसके करीब है जिसकी वज़े से धर्ती का वो हिस्सा चांद की और थोड़ा सा उभर आता है वैसे ही चांद धर्ती के सबसे दूर वाले हिस्से के मुकाबले उसके बीच वाले हिस्से को ज्यादा खींचता है जिसकी वज़े से चांद से दूर वाला हिस्सा बाहर की और उभरता है यानि अब धर्ती दोनों तरफ से थोड़ी उभरती है यह उभरना दरसल समंदर का उभरना होता है यानि एक हिस्सा चांद की तरफ उभरता है और एक चांद से दूर उभरता है जब चांद धर्थी के चक्कर लगाता है और धर्थी सूरे के तो समंदर के उभरने से पानी का स्तर बढ़ता और कम होता है जिससे जवार भाटा पैदा होते हैं यानि हाई टाइज और लो टाइज बेयोफ फंडी पर टाइज की शुरुआत चान के ग्राविटी के खेचाओं की वज़े से होती है लेकिन इसका उक्रोरू बेयोफ फंडी के अद्बुत फनल शेप की वज़े से सामने आता है समंदर का पानी जब अंदर आता है तो खाड़ी छोटी हो जाती है और उसकी गहराई कम हो जाती है इसलिए जब डाइट के कारण पानी पढ़ता है तो उसकी उचाई भी बढ़ने लगती है लेकिन एक और रहसे है जिसकी वज़े से डाइट इतनी उचाई हासिल करती है समद्र तट पर छोटी लहरों के टकराने के अलावा बड़ी लहरें भी आती है जो समद्र तट से लगातार टकराती रहती है बे और फंडी पर बड़ी लहर को बे के मुँ से तट तक पहुँचका टकराने और वापस लोटने में करीब 12 घंटे लगते है अब क्योंकि समंद्र में टाइड्स भी हर 12 घंटों में चड़ती और उतरती है इसलिए एक सटीक समय पर बे के मुँ के पास ये बड़ी लहर दूसरी बड़ी लहर से तकराती है जिसे वापस जाकर तट से टकराने की उर्चा मिलती है और वापस टकराते समय ताइड्स पानी के स्थर को 50 फुट तक बढ़ा देती है दो घंटे पहले ही ये नाव 15 फुट के उचाए पर थी हाई टाइड माग पर यानि वो पानी का निशान जो वहाँ उन लकडियों पर गहरे और हलके रंग में नजर आ रहा है सबी नाव इस समय समंदर के तल पर बैठी है लाखो करोड़ों सालों से बेय अफवंडी पर टाइड्स ने सैंस्टोन पथरों से टकरा कर उन्हें उनका आकार दिया है और आज वो एक अदबुत रूप ले चुके हैं समुदर से उधे विशाल फूल दान की तरह वक्त के साथ समुदर के तड़ पर ये एरोजिन होता रहेगा आखिरकार ये पथर शेय होकर गिर जाएंगे और नए आकार बनने शुरू होंगे बेय अफवंडी की ताइड्स सर्फ पथरों को काटने का काम नहीं करती हैं वो किसी की जान लेने की क्षमता भी रखती है अकसर किनारे से डेहर किलोमेटर दूर सेर करते हुए भी लोगों को हाई टाइड नजर आ जाती है बीश जनवरी तो हजार बारा लो टाइड के दौरान बेय अफवंडी पर लॉबस्टर के जाल को देखने गए दो मचवारे डूब कर मारे गए बेय अफवंडी पर टाइड एक इंच प्रती मिनिट की रफतार से चड़ती है यानि उसकी रफतार बहुत तेज है ऐसे में संभावना है कि आप तेजी से आ रहे हैं पानी के भाव में खीच लिये जाएंगे बेय अफवंडी पर शायद धर्ती की सबसे उची टाइड जाती हो लेकिन धर्ती की दूसरी योड एक अलग किस्म की खदरनाग टाइड किनारे पर अपनी हुकूमत चलाती है धर्ती पर ऐसी कई जगह हैं जहां जबर्दस टाइड्स भायानक प्रले का रूप ले सकती है चाइना का पूर्वी किनारा यहां शैंग हाई के तक्षुर में साउथ चाइना सी का पानी बॉटल नेका कारवाले हॉंग ज्यू बे के अंदर आता है चियांग टाइंग नदी पर पानी कस्तर बढ़ने से लहरें नदी के बाहाव की उल्टी दिशा से अंदर आने की कोशिश करती है जिससे पानी इतना बढ़ जाता है कि वो 30 फुट की उचाई के साथ 40 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ़तार से आगे बढ़ने लगता है इसे बोर्टाइट कहते हैं किसी साधारा टाइट के मुकाबले बोर्टाइट का निर्मार तब होता है जब टाइट का पानी तेजी से किसी नदी या खाड़ी की धारा की विपीत दिशा में अंदर आता है जिससे इन लहरों का निर्मार होता है ये लहर बनती है क्योंकि पानी बड़ी तेजी से अंदर आ रहा होता है और इसकी वज़ा से चेयन टैंग नदी पर टाइडल बोर की उचाई अच्छे खासी 30 फुट की बनी रहती है चेयन टैंग नदी पर बोर टाइड हर महीने दो बार पैदा होती है जब सूर्य और चांद दोनों का गुरुत्व कर्शन धर्थी पर असर डालता है महीने में दो बार जब अमावस्या या पूर्णिमा होती है और जब सूर्य चांद और धर्थी एक ही लाइन में आ जाते है तब सूरज द्वारा बनने वाली टाइड्स चांद से बनने वाली टाइड्स का साथ देती है जिसकी वज़े से बहुत ही बड़ी टाइड्स का निर्मान होता है इने स्प्रिंग टाइड्स कहा जाता है क्योंकि ये स्प्रिंग की तरह उठती है हाला कि अमवस्य और पूर्णिमा की वज़े से हाई टाइड्स का निर्मान होता है लेकिन अंतरिक्ष का एक और रहसे है जिसकी वज़े से ये बोर सबसे सबर्दस्त रूप ले पाती है आठवे चंद्रमास के अठारवे दिन पर एक लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा सैलानी च्यांग टैंग नदी पर होने वाले बोर टाइड उत्सव में हिस्सा लेते हैं उस दिन आटमनल एक्विनोक्स भी होता है यानि उस दिन सूरज का केंद्र और धर्दी का एक्वेटर एक ही प्लेन में होता है जिसकी वज़े से गुरत्वाकर्शन सबसे ज्यादा होता है इसी तोरां च्यांग टैंग नदी धर्दी के सबसे बड़े बोर का निर्मार करती है पानी के इस उपहनते गरचते दानव में हजारों खोडों की शक्ती होती है इन लहरों पर दुनिया के सबसे बेहतरीन सर्फस के भी पसीने छूट जाते है इन लहरों में अद्भुत शमता होती है, ये पेड़ों को खार सकती है और जिस ताकत के साथ ये टाइडल बोर नदी के विपरीद दिशा में बहती है, वही उसे खतरनाक बनाती है दो हजार साल पहले यहां टाइड को देखने की प्रताश शुरू हुई और वक्त के साथ इस बेहत अद्भुत बोर टाइड का नाम सिल्वर ड्रैकन पड़ा अक्सर नजारों को देखने आए उत्साही दर्शक, ज्यादा करीब खड़े होने की वज़े से पानी के बहाँ में खेजे चले जाते हैं 2011 में टाइफून नामडॉल की वज़े से तेज हवाएं और बारिश ने बोर की उगरता और बढ़ाई जिससे वो 70 फुट की बेमिसाल उजाई तक पहुँचा पानी डैम की उपर से निकल गया और ये रिपोर्टर उसका शिकार बनी बोर्टाइड फेस्टिवल ने 19 लोगों की जाने ली वो इस नदी की अब तक की सबसे बड़ी तबाही थी चेंटैंग नदी का टाइदल बोर 40 किलोमीटर फ्रती घंटे की रफतार से आगे बढ़ता है जो इस से ठकराएगा उसे लगेगा जैसे वो 40 किलोमीटर फ्रती घंटे की रफतार से आ रही किसी गाड़ी से ठकराया यसा खतरनाग बोर्ट चेंग टैंग नदी पर साल में एक ही बार आता है हमारी धर्टी पर एक जगह है जहां ऐसा हर रोज होता है वैसे तो सभी टाइड्स शांत नजर आती है लेकिन इन में से कुछ बिनाशकारी रूप लेती है वाइग्यानिक समझ रहे हैं कि उनमें ऐसा क्या है जिन सो उनका रूप बदल जाता है अलास्का के एंकरेज शेहर के बाहर है टर्निगन आम कुक इनलिट की वो नदी धारा जो गल्फ अफ लास्का से प्रशांत महसागर तक जाती है यहां का खुबसूरत पानी और उसके आसपास मौझूद चुगैश पहार की और बेलूगा वेव्स बॉल्ड इगल्स और ब्लाक बैड्स केचे चले आते हैं लेकिन साथ ही दिन में दो बार एक अलग तरह की शक्ती पैदा होती है यहें टर्निगन आम बोर्टाइट पानी की वो दिवार जो विपरीद दिशा से खाड़ी में 24 किलोमेटर प्रति घंटी की रफ़तार से आती है टर्निगन आम पर जमीनी हालात कुछ ऐसे अद्भुद हैं की बोर्टाइट्स का निर्मान हर रोज होता है युनाइट स्टेट्स में ये एक लौती ऐसी जगा है जहां एसानियमित रूप से होता रहता है टर्निगन आम में बोर्ट के बनने के पीछे का रहसे है उसके उतले जल मार्ग में जो छोटा है और उसकी कहराए काफी कम है ये कुक इनलिट से चुड़ा है जहां युनाइट स्टेट्स की सबसे बड़ी टाइट्स आती है कुक इनलिट में लो और हाई टाइट के बीच का अंतर दस मीटर तक हो सकता है टरनिगन पर इसका असर इसलिए होता है क्योंकि वो ज्यादा गहरे को किनलिट से जुड़ा है जब टाइट आती है तो इतनी भारी मातरा में पानी आता है कि उसके पास कहीं और जाने की जगा नहीं होती टरनिगन नाम के मुहाने पर 21 किलो मिटर लंबा चैनल छोटा होकर साड़े तीन किलो मिटर का हो जाता है और अपनी 64 किलो मिटर की लंबाई में वो पतला हो जाता है अचानक राह छोटी होने की वज़े से टाइक के दौरान लहरों का निर्माण होता है ट्रेस्टिया लहरों का सबसे उपरी हिस्सा, निचले हिस्से के मुकाबले ज्यादा तीजी से आगे बढ़ता है जिसकी वज़े से आगे का हिस्सा पिछले हिस्से से आगे चलता है और इस तर एक बड़ी बोर का निर्माण होता है लेकिन धर्ती की दूसी जगों पर खराब मौसम की वज़े से टाइड का पानी उम्मीद से बढ़ सकता है और शांत नज़राने वाली टाइडल वेव्ज खतरनाक रूप ले सकती है हरिकिन टाइफून या साइकलोन जैसे बड़े तूफान वाता वरण में हवा का दबाव कम कर देते हैं और कम दबाव की वज़े से समंदर का पानी टाइड के दौरान ज्यादा उचाई हासिल करता है जिस से बड़ी और तूफानी लहरों का जन्म होता है 29 अक्तूबर 2012 हरिकन सैंडी से बनी बड़ी तूफानी टाइड्स मध्य अत्लांटिक और उत्तरपूर्वी युनाइट स्टेट से टकराएं सैंडी इतना खतरना किसलिए था क्योंकि तूफानी टाइड तो थी ही लेकिन उसी समय हाई टाइड भी थी और ये दोनों चीजे मिल गई जिसकी वज़े से तूफानी लेहरें 8 फुट तक उठी अब इसे आप हाई टाइड के लेहर के उपर रख दें तो क्या होगा जैसा कि हमने देखा यहां के कई लाकों में ऐसी तूफानी टाइड जाईड जैसे पहले कभी नहीं आई थी तूफानी टाइड को जगों पर 17 फुट तक उठी यानि दो मंजिला इमारत क्यों चाही जितनी डाइड का अतिरिक्त पानी निकल कर निचले हिस्सों, छोटी खाडियों, नालो और आईलिंड में चला गया लॉंग आईलिंड के दक्षर पश्चिमी हिस्से में तूफानी लहरों के कारण तीन किलोमेटर के लाके पर बाड़ आ गए ये भायानत टाइड के कारण मची तबाही का मंजर आसमान से साफ नजर आता है 2012 तक सैंडी, यूएस के तिहास का दूसरा सबसे महंगा हरिकन साबित हुआ जब तूफानी टाइड उठती है तो वो अपने साथ हर तैरती हुई चीज़ को उठाती है और नाव तो तैरती ही है और यहाँ आप देख सकते हैं सब आकर जमा हो गए इस नीली धर्ती पर पानी आतंख मचाता रहेगा चांद के गुरुत्वा करशन से उठने वाली लहरें तूफान और आतंख का रूप लेती रहेंगी हाई टाइड के दौरान पानी में जाना बीच पर एंजॉई करना हर किसी को अच्छा लगता है लेकिन टाइड से डरना भी ज़़ूरी है अंतरिक्ष से धर्ती की एक विशेष्टा को देख साफ हो जाता है कि एक रह सौरे मंडल के सबी ग्रहों से अलग है हमारी धर्ती का सत्तर प्रदिशत हिस्सा पानी से ढखा हुआ है जहां समंदर जमीन से मिलता है वहाँ पानी हर समयक नियमित रूप से चड़ता और उतरता है जिसे टाइड्स कहते है बेयो फंडी पर टाइड्स की शुरुआत चान के ग्राविटी के खेचाओं की वज़े से होती है लेकिन इसका उक्रो रूप बेयो फंडी के अद्बुत फनल शेप की वज़े से सामने आता है समंदर का पानी जब अंदर आता है तो खाड़ी छोटी हो जाती है और उसकी गहराई कम हो जाती है इसलिए जब डाइड के कारण पानी पढ़ता है तो उसकी उचाई भी बढ़ने लगती है लेकिन एक और रहसे है जिसकी एक शक्ती की वज़े से बनती है धर्ती पर ज्यादा तर टाइड्स चांद की ग्रैविटी की बज़े से बनती है और कुछ हद तक सूरज की ग्रैविटी से भी चांद धर्ती के बीच वाले हिस्से के मुकाबले उस हिस्से को अपनी और ज्यादा खींचता है जो उसके करीब है जिसकी बज़े से धर्ती का वो हिस्सा चांद की और थोड़ा सा उभर आता है वैसे ही चांद धर्ती के सबसे दूर वाले हिस्से के मुकाबले उसके बीच वाले हिस्से को ज्यादा कहींचता है जिसकी वज़े से चांद से दूर वला हिस्सा बाहर की और उभरता है यानि अब धर्ती दोनों तरफ से थोड़ी उभरती है यह उभरना दरसल समंदर का उभरना होता है यानि एक हिस्सा चांद की तरफ उभरता है और एक चांद से दूर उभरता है जब जान्द धर्थी के चक्कर लगाता है और धर्थी सूर्य के तो समंदर के उभरने से पानी का स्तर बढ़ता और कम होता है जिससे जवार भाटा पैदा होते हैं यानि हाई टाइज और लो टाइज लेकिन ध्यान से देखने पर पता चलता है कि ये जवार भाटा कभी कबार कुछ ज्यादा ही तीवर हो जाती है दार्ती पर सबी टाइज चाहे वो कितनी भी उग रहों